मे बी अगर आपको याद हो तो हम लोगों ने बात ये किया था कि अगर लिविंग को देखा जाए और नॉन लिविंग को देखा जाए तो अगर मैटर के आधार पे चलें, मैटर के आधार पे चलें, मैटर के बेसिस पे, तो लिविंग और नॉन लिविंग दोनों मैटर से बने होते हैं। अगर five basic, five basic element हो गए मैटर, अगर हम सिक्स बेसिक एलिमेंट्स पे चलें, बेसिक एलिमेंट्स पे, तो आप जानते हैं कि C H N O P S living में भी होता है और नॉन लिविंग में भी होता है। अगर हम बात ग्रेविटी की करें, बात अगर ग्रेविटी की करें तो लिविंग और नॉन लिविंग दोनों पर ही ग्रेविटी अप्लाई होता है। और अगर हम यहां पे बात ना सपोज करते हैं मैग्नेटिज्म का करते हैं, मैग्नेटिज्म का करते हैं, तो यहां पर भी लिविंग और नॉन लिविंग दोनों का बात है। लेकिन स्टूडेंट्स यहां पे अगर हम बात करें इन सबसे रिलेटेड, तो लिविंग और नॉन लिविंग में सबसे बेसिक डिफरेंस यही है कि जो लिविंग होते हैं ना, लिविंग ये सेल से बने होते हैं, लेकिन नॉन लिविंग के अंदर कहीं भी सेल का कोई ट्रेस नहीं होता है। नॉन लिविंग सेल से मिलके नहीं बने होते हैं। लिविंग्स जो होते हैं ये सेल से मिलके बने होंगे, लेकिन नॉन लिविंग्स सेल से मिलके बिल्कुल भी नहीं बने हुए हैं। तो इसी बात पे हम लोग ये कहते हैं कि सेल से मिलके बना होना means we can say livings are made up of cells. और आप जानते हो कि सेल को क्वाइन किया गया है प्रोटोप्लाज्म के रूप में, प्रोटोप्लाज्म के रूप में। So livings can also be identified on the basis of protoplasm. कि लिविंग से बॉडी में प्रोटोप्लाज्म होता है, लेकिन नॉन लिविंग के बॉडी में प्रोटोप्लाज्म नहीं होता है। अगर हम बात करते हैं इस स्टाइलस के बारे में, इस रिमोट के बारे में, तो ये रिमोट जो है ये पीवीसी से बना हुआ है, पॉलीविनाइल क्लोराइड प्लास्टिक से बना हुआ है, लेकिन इसके अंदर कहीं भी कोई सेल नहीं है, इसके अंदर कहीं भी कोई सेल नहीं है। तो अभी के क्लास में हम लोग डिफरेंशिएशन पढ़ने वाले हैं, लिविंग्स क्या-क्या करते हैं, हम लोग अभी के क्लास में यही डिस्कशन करने वाले हैं। सबसे पहले अगर बात किया जाए बाबू लोग, तो मूव बाय देमसेल्व्स, लिविंग खुद से मूवमेंट करते हैं। देखिए खुद से मूवमेंट करते हैं, हम यहां खुद से मूव कर रहे हैं, हम खुद से मूव कर रहे हैं।
प्लांट्स खुद से मूव करते हैं, लेकिन आप जानते हैं व्हीकल्स, गाड़ियां, उन्हें मूव करानी पड़ती है, उन्हें मूव करवाना पड़ता है। वही बात है, अगर बात की जाए next, need food, air and water. Livings को फूड चाहिए, एयर चाहिए और वाटर चाहिए जिंदा रहने के लिए। लेकिन नॉन लिविंग्स को अगर देखा जाए तो खाना नहीं खाएंगे, है ना, पानी नहीं पिएंगे, उन लोगों को ऐसी कोई जरूरत नहीं लगती है। देखा जाए तो ग्रोथ, लिविंग्स छोटे से बड़े हो जाते हैं, छोटा सा बच्चा धीरे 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 बड़ा हो जाता है, लेकिन नॉन लिविंग्स में कोई ग्रोथ नहीं होता है। हमारा घर जितना बड़ा आज से ट्वेंटी इयर्स पहले था, आज भी घर उतना ही बड़ा है। हाँ, हम ये कर सकते हैं कि उस पे और ऐड करके दो मंजिल तीन मंजिल करवा सकते हैं ना, अपने आप बोले उसका ग्रोथ हो जाए तो ऐसा नहीं होगा। वही बात नेक्स्ट बोले, respond to change, sensitive. Living जो होते हैं ना, सेंसिटिव होते हैं। जैसे हम हैं, हमें कोई टच करे तो हम उसको सेंस कर सकते हैं। ये देखिए यहाँ पे ये जो प्लांट है इसे हम बोलते हैं touch me not plant, Seismographia touch me not ना, इसी को बोला जाता है, या मिमोसा पुदिका बोलते हैं, मिमोसा पुदिका। पढ़ाएंगे इसके फंक्शनिंग के बारे में कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन चैप्टर में आप लोगों को कि मिमोसा पुदिका कैसे काम करता है। ये टच मी नॉट प्लांट, जैसे ही हम इसको टच करते हैं ना, इसके सारे पत्ते से सिकुड़ जाते हैं, इसलिए इसको बोलते हैं टच मी नॉट, मुझे छूना नहीं। और ऐसे इसका हिंदी में नाम बोलते हैं छुई मुई, ऐसे लोग इसको बोलते हैं छुई मुई। छूने से ये मर जाते हैं, इसके जो लीफ होते हैं ना वो, अ, लाइक कुछ देर के लिए फोल्ड अप हो जाता है, फोल्ड अप हो जाते हैं, तो छुई मुई भी बोलते हैं इसको। तो टच को सेंस करते हैं ये, अक्सर बलुई मिट्टी पे होते हैं, सैंडी सॉइल जो होते हैं ना, उन सभी मिट्टी पर ये होते हैं। फिर नेक्स्ट बात किया जाए एक्सक्रीट के बारे में। लिविंग कोई भी होगा, चाहे प्लांट हो चाहे वो एनिमल्स हो, वो एक्सक्रीशन करते हैं। जैसे हम लोग बाई लंग्स कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर निकाल रहे हैं, हम लोग बाई लंग्स कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर निकाल रहे हैं, हम लोग बाई यूरिन अपने बॉडी के वेस्ट को बाहर निकाल रहे हैं यूरिन के हेल्प से। बॉडी को हमेशा साफ सुथरा कर रहे हैं, बॉडी को हमेशा साफ सुथरा कर रहे हैं। पानी डालते हैं, पानी अंदर जाते के रगड़ रगड़ के बॉडी को पूरी तरह से साफ करता है। इसीलिए पानी बोला जाता है ज्यादा पीना चाहिए हमें, ताकि हमारे बॉडी की सफाई हो सके, साफ सुथरा हमारी बॉडी रहेगी। तो वही बात है, एक्सक्रीशन, हमारे बॉडी का जो वेस्ट है ना उसे बाहर निकालना पड़ता है, तो लिविंग वेस्ट को बाहर निकालते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं रिप्रोड्यूस।
लिविंग्स में रिप्रोडक्शन होता है। हम अगर कोई भी रिप्रोडक्शन कर रहा है तो हम समझ जाएंगे कि लिविंग है, और लिविंग है तो रिप्रोडक्शन करना ही है, लिविंग है तो रिप्रोडक्शन करना है। तो ये रिप्रोडक्शन, रिप्रोड्यूस, एक से दो, दो से चार, चार से आठ, आठ से सोलह, ये सेल्स बनते चले जाते हैं। नेक्स्ट अगर बात किया जाए मेड ऑफ सेल्स, और इसी को बोलते हैं प्रोटोप्लाज्म। लिविंग के बॉडी में क्या होता है? सेल होता है, प्रोटोप्लाज्म होता है। लेकिन जरूरी नहीं है कि हम जितना भी ये बात बताए हैं उसके होने से कोई लिविंग हो जाए। एक बात याद रखना, हम ये बताए हैं बात सही है, लिविंग की प्रॉपर्टी है, लेकिन जरूरी नहीं है कि हम जितने भी बात यहां पे बताए हैं अगर आप उसे देख लो तो आप कह दो कि हाँ ये लिविंग है, जरूरी नहीं है। जैसे मूव बाय देमसेल्व्स, आजकल रोबोटिक्स आ गया है, रोबोटिक्स का जमाना है, रोबोट्स वो खुद से मूव करते हैं, खुद से उनके अंदर डेटा दिया गया है, कमांड दिया गया है और खुद से सारा काम कर रहे हैं, तो हम उसे लिविंग नहीं बोल सकते हैं। बात करते हैं need air, food, air and water. गाड़ियों को देख लो, फूड चाहिए तो पेट्रोल डीजल डाल देते हैं, एयर चाहिए तो उसके अंदर एयर पंप होता है, और वाटर चाहिए ठंडक के लिए तो उसे ठंडा नहीं होना, वो एयर कूलिंग कर लेता है अपने आप को। तो हम गाड़ी को लिविंग नहीं बोल देंगे। बात करते हैं ग्रोथ। हिमालय जो पहाड़ है ना, हिमालय जो बोलते हैं, ये हर साल लगभग वन सेंटीमीटर टू फाइव सेंटीमीटर इसका हाइट बढ़ जाता है। हर साल इसका हाइट बढ़ता है, हर साल इसका हाइट बढ़ते जा रहा है। हिमालय जिंदा थोड़ी है, उसका ग्रोथ हो रहा है। तो बड़े बड़े कचरे के ढेर को देखो, आज दिल्ली में कचरे के पहाड़ खड़े हो गए। हमेशा लोग ले जाते हैं, उसके ऊपर कचरा डालते हैं, उसकी हाइट और बढ़ जाती है। लोग ले जाते हैं, उस पर कचरा डालते हैं, उसकी हाइट और बढ़ जाती है। कहाँ वो लिविंग है? पहाड़ कहाँ लिविंग हो गया? तो हम इसके हेल्प से अगर बोले कि कोई लिविंग है ग्रोथ के हेल्प से, तो जरूरी नहीं है। सेंसिटिविटी, सेंसिटिव, टच करने से कोई सेंस कर ले। हम लोग के मोबाइल फोन पे टच करते हैं ना तो वो भी सेंस कर लेता है। मोबाइल फोन पे टच करते हैं तो वो भी सेंस कर लेता है। तो अगर टच करेंगे, सेंस कर लिया तो लिविंग है, या फिर लिविंग है तभी वो टच को सेंस करेगा, जरूरी नहीं है। बात करते हैं एक्सक्रीट, गाड़ियों से भी धुआं निकलता है, तेल पिएंगे तो धुआं फेंकेंगे ही, गाड़ियों से भी धुआं फेंकता है, तो एक्सक्रीशन कर रहा है, कहां बोल देंगे कि वो लिविंग है। बात करते हैं रिप्रोड्यूस, जो रिप्रोडक्शन करेगा वो लिविंग है, जरूरी नहीं है। म्यूल के बारे में सोचो, म्यूल, म्यूल के बारे में सोचो, म्यूल।